नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूं कि जितने भी social media influencers हैं और उनके ऊपर जो है आ, सरकार ने एक नई गाइडलाइंस जारी करी है। तो जितने भी social media influencers हैं और उन गाइडलाइंस का अगर वो पालन नहीं करते हैं तो यहाँ पे सरकार उन social media influencers के ऊपर पचास लाख रुपए का भी जुर्माना लगा सकती है। याद रखिएगा, इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। डिपार्टमेंट का नाम है डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स, जिन्होंने जो है सरकार के द्वारा ये जो गाइडलाइंस इशू करी है केवल और केवल social media influencers के ऊपर। याद रखिएगा, क्योंकि आप लोग भी जानते हो ना, आजकल बहुत ज्यादा एक तरीके से गलत ट्रेंड बना दिया है कि भाई जो social media influencer हैं वो प्रमोट कुछ और करते हैं। एक्चुअली जो कस्टमर होता है जब वो उस प्रोडक्ट को देखने के बाद, वीडियो को देखने के बाद, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे और अनदर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जब कोई भी पर्सन जो है किसी भी ब्रांड को एंडोर्स करता है, ब्रांड के बारे में बताता है, डिटेल्स बताता है, बट उसके जो नेगेटिव इंपैक्ट्स होते हैं वो छुपा लेता है, क्योंकि कंपनी उसे बोलती है कि भाई तुम्हारे को केवल पॉजिटिव बातें ही बतानी है, हम तुम्हारे को इतना पेमेंट करेंगे। तो ऐसे सिचुएशन में अगर कोई भी person as a social media influencer ऐसी जो एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है और एक आम जनता को जो उसको फॉलो करती है उसके भरोसे पे प्रोडक्ट मंगाती है और वो प्रोडक्ट वैसा नहीं निकलता, कोई साइड इफेक्ट निकलता है या कोई भी दिक्कत कस्टमर को होती है, कंज्यूमर को होती है, ऐसे केस में यहां पे डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के द्वारा जो हमारा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 है उसके अंदर नए नए अमेंडमेंट्स लेकर आई है। और यहां पे जो हमारी central consumer authority, central consumer protection authority, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में सीसीपीए बोलते हैं, वो सारे के सारे social media influencers के ऊपर जो है फाइन इंपोज करेगी, मैन्युफैक्चरर्स के ऊपर फाइन इंपोज करेगी, एडवर्टाइजर्स के ऊपर फाइन इंपोज करेगी, और जो एंडोर्सर्स होते हैं यानी कि जो social media influencers होते हैं मैक्सिमम उनके ऊपर जो है दस लाख रुपए का जुर्माना लगाएगी। दूसरी बात, अगर कोई भी social media influencer दोबारा सेम हरकत करता है तो मैक्सिमम उसका जो अमाउंट है वो पचास लाख रुपए का जुर्माना उसको बियर करना पड़ेगा। यहां पे जो है social media influencers के ऊपर सरकार ने बहुत ही ज्यादा खुले तौर पे यहां पे फाइन इंपोज करने का अमाउंट डिसाइड करा है कि अगर आप कोई भी मान लेते हैं छोटा सा ये माउस ही आप अगर बता रहे हो कि भैया इसके अंदर भी बहुत बढ़िया है, कभी जीवन में खराब नहीं होगा वगैरह वगैरह, आप अगर ऐसा कुछ भी बोलते हो, इसके नेगेटिव पॉइंट्स नहीं बताते, क्यों? क्योंकि आपको कंपनी वालों ने पैसे दिए हैं भाई कि आप जो नेगेटिव बात नहीं बताओगे और आप ऐसी एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व होते हो, then यहां पे central consumer protection authority CCPA as per consumer protection act 2019 के तहत यहां पे मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट करने के तौर पे यहां पे आपको दस लाख रुपए तक का जुर्माना, दोबारा अगर हरकत आपने सेम करी है तो यहां पे आपको पचास लाख रुपए तक का जुर्माना फेस करने का मिलता है। जैसे कि यहां पे आ, सरकार ने कुछ अपने एग्जाम्पल्स भी दिए हैं कि अगर कोई भी influencer जो है social media influencer जो डिस्क्लोज करता है सारे के सारे मटेरियल्स बात बताता है कि interest, gift, hotel accommodation, equity, discount, awards, ठीक है, और कोई भी प्रोडक्ट का एंडोर्स करते हुए ये सारी डिटेल्स बताता है, कोई भी सर्विसेज बताते हुए ये डिटेल्स बताता है, कोई भी स्कीम बताते हुए, तो अगर वो मिसलीडिंग तरह से होती है कि एक्चुअली है कुछ और, लेकिन अगर कंज्यूमर के पास वो प्रोडक्ट जा रहा है, निकलेगा कुछ और, निकल कुछ और रहा है, साइड इफेक्ट निकल रहे हैं, लेकिन जो वीडियो में बताया था उसमें तो मान लेते एक रुपया बताया था, अब एक्चुअल में कंज्यूमर खरीदने गया वो सौ रुपए का है, तो यहाँ पे मिसलीडिंग बात है। तो इस सिचुएशन में यहाँ पे स्ट्रिक्ट लीगल एक्शन, यहाँ पे सरकार ने वर्ड यूज करा है स्ट्रिक्ट लीगल एक्शन जो है पर्टिकुलर दिया जाएगा, और साथ ही में एक सालों तक के लिए उस पर्टिकुलर social media influencer को जो है एक सालों तक के लिए बैन कर दिया जाएगा कि भाई आपके पास यहाँ पे सरकार ने बैन लगा दिया कि आप किसी भी ब्रांड का एंडोर्समेंट नहीं करोगे एक सालों तक के लिए। और अगर कोई भी व्यक्ति जो है आ, एक साल का बैन लेने के बाद दोबारा सेम हरकत करता है, उसका जो बैन है वो एक साल से बढ़ाकर तीन साल तक कर दिया जाएगा। याद रखिएगा, it is very very important for all of you. यहां पे जो हमारे कंज्यूमर अफेयर्स सेक्रेटरी हैं रोहित कुमार सिंह, उन्होंने जो ये गाइडलाइंस जो है अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर रिलीज करी है, सारी की सारी सीसीपीए के पास सारी की सारी पावर्स अब दे दी हैं कि एक बार बस केस आने दे तो इसका हम क्या कॉन्सिक्वेंसेस निकाल सकते हैं। और यहाँ पे जो है सरकार ने एक अपना ऑब्जर्वेशन भी बताया कि अभी करंटली दो हज़ार बाईस की बात करें तो बारह सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए तक की अभी ये मार्केट है और एक्सपेक्टेड है कि दो हज़ार पच्चीस तक ये अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए तक की ये मार्केट बन जाएगी, जिसमें उन्नीस से बीस परसेंट की आराम से इजीली ग्रोथ देखने को मिल रही है, जहां पे और यहां पे लगभग एक, एक लाख से भी ज्यादा social media influencers है, एक अच्छी खासी पब्लिक जिनके पास है और जो केवल और केवल ब्रांड प्रमोशन करते हैं, ब्रांड एंडोर्समेंट करते हैं, और इनफैक्ट यहां पे एक्टर्स को भी इंक्लूड करा हुआ है यार, उनके भी अपने social media प्लेटफॉर्म के अंदर वो अपना इन्फ्लुएंसिंग करते हैं, तो ब्रांड एंडोर्समेंट करते हैं, तो उनके ऊपर भी ये रूल एप्लीकेबल होगा, यूट्यूबर के ऊपर भी ये रूल एप्लीकेबल होगा, इंस्टाग्रामर के ऊपर भी एप्लीकेबल होगा, और एनी अदर प्लेटफॉर्म पे अगर आप कोई अपना social media प्लेटफॉर्म चला रहे हो, अच्छा खासा आपके पास फॉलोअर्स हैं, लेकिन आप मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट करते हो, that will be penalised under Consumer Protection Act 2019 up to 10 lakh rupees of fine और सब्सिक्वेंट पेनल्टी आपकी जो है यहाँ पे लगेगी पचास लाख रुपए तक की। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है जो आपको अपने प्रायोरिटी बेसिस पे समझनी है। तो यहाँ पे भी सरकार ने रिलीज करी है। अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं, और यहाँ पे ऑब्वियसली बात है कि मैं एज एन एडवोकेट डील करता हूँ केसेस, तो इस केस के अंदर हमें तो पता है कि भाई इसका क्या तोड़ होता है, कैसे हम इजीली कॉन्सिक्वेंसेस को uh, जो कोई केस फाइल होता है तो कैसे इसके ट्रिक्स होते हैं। बट अगर कोई एक कॉमन पर्सन है, एक आम आदमी है, एक social media influencer है, अच्छा खासा उसके पास फॉलोअर्स है, अब उसको नहीं पता ना, तो इसीलिए यहाँ पे सरकार ने ऑफिशियली एक नोटिफिकेशन रिलीज करी है। तो आप लोग अगर ऐसी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहोगे तो प्लीज अपने आप को मैं आप थोड़ा सेफ साइड रखिएगा। अलर्ट करने के लिए मैं आपको सीधे तौर पे ऑफिशियल न्यूज बता रहा हूं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कोई भी आपका डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अपना डाउट पिन करिएगा, मैं आपका जवाब जरूर दूंगा। और वीडियो पसंद आई है तो आपकी ड्यूटी है कि आप वीडियो को शेयर करके अपने social media प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके प्लीज एक जेन्युइन इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।